तो भाई लोगों कैसे हूँ तो स्वागत मेरे एक और नई वीडियो में आप देख रहे मेरा चैनल केर फॉर यू आज मैं आपके लिए एक और नई रेमेडी लेगाया हूँ तो आज के माई रेमेडी होनी वाली है स्किन वाइटनिंग के उपर जैसा कि आप सब को पता है गर्मियों का सीजन आज चुका है गर्मियों में सबस्यादा हमारों पर जो इफेक्ट करता है वो है संटैन काफी लोग पूरा पूरा दिन धूब में रहते हैं जिसके कारण उनके चरेर को उपर, उनके चेहरे को उपर, हाथ पैर को उपर संटैन हो जाता है और वो लोग काफी परिशार रहते हैं अपने संटैन को दूर करने के लिए तो आज मैं इस वीडियो में आपको एक ऐसी रेमिडी बताऊंगा अगर आप इस रेमिडी को इस्तिमाल करेंगे आपके चेहरे को पर संटैन भी दूर होगा और आपका कलर भी काफी जादा फिर हो जाएगा तो छिरी फैंडी अपनी वीडियो स्टाट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बैल लेकर दबा दीजिए इस रेमिटी को बनाने के लिए हमें सबसे पहले लेनी है यहाँ पर दो से तीन चम्मच धही की फिर इसके अंदर हम एड़ करेंगे थोड़ी सी हल्दी और एड़ में हम इसके अंदर एड़ करेंगे एक चम्मच लेमन जूस इसके बाद हम इस रेमिटी को मिक्स कर लेंगे तो यह हमारी रेमिटी बनके तयार हो चुकी है तो चले मैं आपको बताता हूँ आपको इसको किस तरह अस्तमाल करना है आप इस रेमिटी को अपनी फिंगर की मदद से अपने हाथ पैद या फिर अपने चेहरे को पर इस तरह अप्लाई कीजिए इस रेमिटी की मदद से आपके चेहरे को पर से सन टैन बहुत जल्दी रिमूव हो जाएगा आप इसका रिजल्ट पहले बार के इस्तमाल से देख सकते हैं जब आप इस रेमिटी को इस्तमाल करेंगे तो आप इसका फर्क खुद देख सकते हैं कि आपके चेहरे को पर जो टैन तक काला पन था वो काफी हथ तक आपको साफ होतावा नजर आएगा और इस रेमिटी से आपका कलर काफी जादा फिर भी बन जाएगा तो फ्रेंड्स आपको इस तरह अपलाई करने के बाद इस रेमिटी को पाँच मिनट के लिए अपने चेहरे को पर इसी तरह लगा रहने दे इसके बाद जागे आप इसे वाश कर सकते हैं अब बात करते हैं आपको ये remedy हफते में कितने बार इस्तेमाल करनी है आपको ये remedy हफते में तीन बार इस्तेमाल करनी है तो आप लोग इसका इस्तेमाल जब कीजिए जब आप अपने काम से घर आ जाएं आप इसे सुबा इस्तेमाल मत कीजिए कभी आप इसको इसको इस्तेमा पंद्र दूर होने लगेगा और आपकी स्किन जढ़ादा प्रैट होने लगा वर देल सी prof distancing आज की मेरिवीजियो अगbur आपको मारे वीडियो पसंद आई हो हमारी वीडियो को लाइक करूं करें और जाते जाते हमारे चाह सब्रे करें